So now we are going to discuss a drug that is called as valsartan. So valsartan, इसमें लफ्ज़ आता है सार्टन। सार्टन हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि सार्टन जब भी आ जाए ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की मेडिसिन होती है। हमारे पास पाकिस्तान में Diovan के नाम से अवेलेबल है। इसके अलावा valsartan के नाम से भी हमारे पास पाकिस्तान इंडिया में अवेलेबल होती है। और वेलटेक AM यानी एम्लोडिपिन और valsartan एक साथ आती हैं। एक्सटोर में भी एम्लोडिपिन और valsartan एक साथ आ रही होती हैं। सो valsartan एक बहुत ही क्लिनिकली यूज़फुल ड्रग है, ख़ास करके लोग इसको ब्लड प्रेशर में इस्तेमाल करते हैं टैबलेट की फॉर्म में। 40 mg, 80 mg, 160 mg, 320 mg मुख्तलिफ mgs में ये अवेलेबल है। Pharmacology बहुत ही सिंपल सी है कि ये हमारे पास फ़र्ज़ करें ब्लड वेसल्स हैं, तो हमारे पास एक मॉलिक्यूल होता है एंजियोटेंसिन, एंजियोटेंसिन 2। एंजियोटेंसिन आता है और हमारे ब्लड वेसल्स के ऊपर एक्शन परफॉर्म करता है। कैसे? यहाँ पे हमारा होता है रिसेप्टर, एंजियोटेंसिन का रिसेप्टर हमारे ब्लड वेसल्स के ऊपर होता है। जैसे ही एंजियोटेंसिन यहाँ पे बाइंड करता है, ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं। जैसे ही ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं तो जो ब्लड यहाँ से पास करेगा, तो यहाँ से जब ब्लड पास करता है तो हमारे पास ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है। तो जब ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होता है हम क्या करते हैं, इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर देते हैं, यानी एक ब्लॉकर देते हैं। जैसे हमारे पास रिसेप्टर का ब्लॉकर होता है। तो valsartan क्या करेगी, valsartan ड्रग आएगी, आपके पास ड्रग है, valsartan की टैबलेट है, ये इस रिसेप्टर को यहाँ से ब्लॉक कर देगी। जब ये रिसेप्टर यहाँ ब्लॉक हो जाएगा तो एंजियोटेंसिन 2 अपना काम परफॉर्म नहीं कर पाएगा, तो ब्लड वेसल छोटी नहीं होगी बल्कि नॉर्मल स्ट्रेंथ पे आ जाएगी। तो जो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हुआ है वो वापस अपने नॉर्मल लेवल पे आ जाएगा। सो ये हमारे पास pharmacology है valsartan की। क्लिनिकल यूजेस या इंडिकेशंस जिनको कहते हैं, सबसे पहली बात हाइपरटेंशन, जिन लोगों को ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है 80 से 160 mg पर ओरल पर डे में इस्तेमाल कर सकते हैं और इवन 320 mg maximum range तक भी हम जा सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो हाइपरटेंशन में valsartan बहुत ही यूज़फुल ड्रग है। इसके अलावा हार्ट फेलियर, जिन लोगों को हार्ट फेलियर का मसला होता है, 40 mg पर ओरल BID यानी 22 डे दे सकते हैं और इसके अलावा 80 से 160 mg तक भी हम एक दिन में जा सकते हैं, जैसे जिस चीज़ की ज़रूरत होगी। तो हाइपरटेंशन के अलावा जिन लोगों को हार्ट फेलियर का मसला हो उसमें भी ड्रग इस्तेमाल की जा सकती है। अच्छा, पोस्ट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, कुछ लोगों को हार्ट अटैक हो जाता है। हार्ट अटैक के बाद भी अगर आपने उनको, क्योंकि कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम होती है, तो उस केस में भी हम 20 mg पर ओरल BID ये ड्रग दे सकते हैं valsartan, और इवन 40 mg तक भी हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। 7 दिन के अंदर अंदर हम Dose इंक्रीज़ भी कर सकते हैं valsartan की। तो हाइपरटेंशन यानी high blood pressure, heart failure और पोस्ट मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, मुख्तलिफ कंडीशंस में ड्रग का इस्तेमाल किया जा सकता है। <clears throat> वार्निंग साइंस, कभी भी प्रेगनेंसी में ड्रग इस्तेमाल नहीं करनी, फ़ौरन से डिसकंटिन्यू कर लेनी है प्रेगनेंसी में, वरना फीटस में बहुत इश्यूज आ सकते हैं। दूसरी बात, कभी भी हमने को एडमिनिस्टर नहीं करनी एलिस्कायरन विद डायबिटीज़ मेलाइटस, कभी भी एलिस्कायरन इनके साथ नहीं देनी, वरना बड़े सीरियस रिएक्शंस हो सकते हैं। अच्छा, अगर आपको एंटी हाइपरटेंसिव पे डिटेल लेक्चर्स देखने हैं तो आप pharmacology और मेडिसिन में शबनूर मेडिसिन को जाएंगे, यानी यूट्यूब पे जाएं, यूट्यूब पे शबनूर मेडिसिन लिखें और ये पेज आएगा, उसको विजिट करें, आपको डिटेल pharmacology मिलेगी एंटी हाइपरटेंसिव्स की। So thank you very much.